टैलिंग दर टाइम टाइम को कैसे बोलेंगे टाइम की पास दो हाथ होते हैं वन स्मालर हैंड टेल अस दर आवर जो छोटी हाथ होते हैं वो घंटा बताती है कितने घंटे हो रहा हैं और दर लॉंगर हैंड शोज दर मिनट्स और जो लंबी हाथ होती है वो मिनट शो करते हैं मिनट दिखाती हैं इन दो क्लॉक शोन दो लॉंग हैंड पॉइंट्स टो ट्वैल क्लॉक में जो दिखाय जाता है कि जो लंबी हाथ होती है वो बारा पे रहती है और अगर जो छोटी हाथ है वो 6 पे है चोटी हाथ और बड़ी हाथ का मतलग कि दो सोई होती है तो तो उसे कहेंगे कि 6 बज रहा है आयो देखते हैं एक मिनत में 60 सेकंड होते हैं एक हावर में 60 मिनट होते हैं 1 minute equal to 60 seconds 1 hour equal to 60 minutes 1 day equal to 24 hour एक दीन में 24 गंटे 1 month 30 और 31 days एक महीने में 30 या फिर 31 दिन 1 year equal to 12 months एक साल में 12 महीने होते हैं 1 year equal to 365 days एक साल में 365 दिन होते हैं 1 leap year में 366 days, 1 leap year में 366 days होते हैं, leap year यानि की फरबरी में 28 दिन की जगा 29 दिन होता है, तो हर 4 साल के बाद leap year आता है, तो उसमें 366 days होते हैं, 1 dc equal to 10 years, एक दशक में 10 साल होते हैं, 1 century equal to 100 years, 1 century तब कहेंगे जब 100 साल होंगे, 1 million तब कहेंगे जब 1000 साल होंगे, Thank you